I hope you guys are doing wonderful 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 and पढ़ाई एकदम जबरदस्त चल रही है आप सब बच्चों की। आज आप लोगों से बात करने के लिए आया हूं स्पेसिफिकली दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के लिए। दिसंबर एग्जामिनेशन एकदम बहुत ही करीब आ चुके हैं और आशा करता हूं कि आप सब बच्चों का प्रिपरेशन बहुत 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 बेहतरीन चल रहा है। जो भी चीजें चल रही थी, जो भी लास्ट एग्जाम का इंपैक्ट था, वो सब साइडलाइन करके अब हम 200% एफर्ट्स के साथ में दिसंबर की तैयारी कर रहे हैं। बहुत सारे आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उन सबको एक ही साथ में इसके अंदर मैं आंसर कर दूंगा। How should you be preparing for December 2023, वो भी इसी वीडियो के अंदर मैं आंसर कर दूंगा, so that you will be super clear कि हमें प्रिपरेशन कैसे करना है और क्या-क्या चीजें हैं जो और गर्मा-गर्म बेहतरीन तरीके से आने वाली हैं। सबसे पहले तो यारा एक चीज करना बहुत जरूरी है कि पूरा अपने पीठ के ऊपर से भार हटा देना है। एक गलती जो बहुत सारे बच्चे कर रहे हैं ये कि कुछ ना कुछ चीज का अननेसेसरी वेट आप लेके आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप वेट लेके आगे बढ़ेंगे तो आप पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। अच्छे समझो, I have been meeting a lot of people, जो भी बच्चे चाहते हैं कि उनका कोई भी परेशानी चल रही है, कुछ भी गाइडेंस लेना है, तो वो कभी ऑफिस पे आते हैं एंड मेरी उनसे बात होती है। सो वन कॉमन थिंग ना जो आप बच्चे गलती कर देते हैं वो ये है कि आप बहुत सारा अपने ऊपर बैगेज लेके आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। The baggage could be some personal baggage और सम लास्ट अटेम्प्ट का बैगेज। तो सबसे पहली चीज what I request you guys is, पूरा बैगेज हटा दो पीठ पे से, हटा दो। किसी व्यक्ति के चार अटेम्प्ट लगे हुए हैं तो भूल जाओ उस बात को and write the coming attempt as if ये आपका पहला है। आप जितना उस बैगेज के साथ में आगे बढ़ेंगे उतनी परेशानी होगी। आपने सुना होगा जो लोग शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हैं कि अगर किसी एक दिन हमारा लॉस हो जाता है तो उसी दिन वापस और ट्रेड करना नहीं चाहिए, उसमें आप अपने लॉस को कवर नहीं कर पाओगे, आप और एक्सट्रीम लॉस के अंदर जाओगे। बिकॉज जब आप एक लॉस के बाद में ट्रेड करते हैं तो इमोशनली ड्रिवन हो जाते हैं आपके आगे के डिसीजंस। सिमिलरली यहां पे भी यार, अगर आप अपने ऊपर एक बैगेज लेके चलेंगे कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे पर्सनल लाइफ में ये चल रहा है, मेरे घर पे परेशानी चल रही है, मेरा पिछले अटेम्प्ट के अंदर ऐसा हो गया, उस बैगेज के साथ में अगर आप इस अटेम्प्ट पे ध्यान देंगे तो कहीं ना कहीं थोड़ी परेशानी आएगी ही आएगी। तो सबसे पहली चीज क्या करना है यार, पूरा बैगेज उतार देना है, भूल जाओ क्या हुआ। It really does not matter, what matters is कि यहां से आप कितने बेहतरीन तरीके से आगे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो पूरा सब कुछ भूल जाओ। बहुत बेहतरीन से दो एग्जाम्पल दूंगा। हाँ, आज मैं बहुत सारी चीजों के बारे में बात करूंगा, एग्जीक्यूटिव भी, प्रोफेशनल भी, क्या क्या आने वाला है, लेकिन उसके पहले दो एग्जाम्पल दूंगा, बहुत अच्छे समझना। थोड़े दिन पहले ही मैं मेरे फेस टू फेस बैच के बच्चों के साथ भी इस बारे में बात कर रहा था। सो, एक व्यक्ति मुझसे मिलने आए थे। So he was writing executive from quite some time और क्लियर नहीं हो रहा था।
एक ग्रुप उनका क्लियर था, सेकंड ग्रुप उनका क्लियर हो ही नहीं रहा था। So then the person was looking for some alternate options, ठीक है। So the person saw an opening in some bank, कोई some examination of some bank. The person decided कि हाँ यार ये बैंकिंग का एग्जामिनेशन दे देता हूँ मैं, बिकॉज यहाँ पे नहीं हो रहा है तो एक ऑल्टरनेटिव करियर देखना होगा। The person wrote the examination, पहला फर्स्ट लेवल था, फिर second level, the person clear the examination, interview में भी हो गया, the person got the job, the person got posting in Bhubaneswar, ठीक है, ये सब हो गया। नाउ उस व्यक्ति की ज्वाइनिंग हुई तकरीबन फिफ्टींथ ऑफ मे और फर्स्ट जून से एग्जाम थे एग्जीक्यूटिव के, उसने फॉर्म तो भर ही रखा था ना, बट ऑब्वियसली लास्ट के एक डेढ़ महीने प्रिपरेशन नहीं किया है बिकॉज अब इस जॉब की तैयारी चल रही है। द पर्सन थॉट कि चलो कोई बात नहीं, उन्होंने अपने वहाँ पे मैनेजर से रिक्वेस्ट किया कि सर मेरा फॉर्म भरा हुआ है तो मैं एग्जाम लिख के आ जाऊँ क्या। वो व्यक्ति सिर्फ ऑफिस में जा रहा था और सिर्फ एग्जामिनेशन लिख के आया। ऑब्वियसली जो पहले की इतने समय की मेहनत थी वो उनकी कर रखी थी और उन्होंने उस समय पे एक क्विक रिविजन तो किया ही होगा। एंड आई होप आप सबको पता है ये स्टोरी किस तरफ जा रही होगी। The person cleared the examination in that very attempt. क्या डिफरेंस हो गया पिछले अटेम्प्ट में और इस अटेम्प्ट में? पिछले अटेम्प्ट तक एक व्यक्ति जब भी एग्जाम देने जाता था ना, वो एक बैगेज, एक टेंशन के साथ जाता था, अरे इतना समय हो चुका है, मुझे आगे ये करना है, मुझे वो करना है, मेरे साथ डिले हो रहा है, मेरा ये अटेम्प्ट, एक बहुत भारी वजन था जो व्यक्ति साथ में लेके जाता था। और इस पर्टिकुलर अटेम्प्ट में वो व्यक्ति कुछ भी वजन लेके नहीं गया, एकदम रिलैक्स होके गया दैट यार एग्जाम देना है, अपने हिसाब से बेस्ट तरीके से दूंगा और जो होगा देखा जाएगा, बेस्ट तरीके से दूंगा और जो होगा देखा जाएगा। And with that mindset the person wrote the attempt, clear the attempt. Similar एक और स्टूडेंट है, उनसे मैं दिल्ली में मिला, सेम स्टोरी, बहुत समय से दे रहे थे, नहीं क्लियर हो रहा था। द पर्सन चोज कि मुझे अब ये नहीं करना है, एमबीए एंट्रेंस करना है। उन्होंने एमबीए एंट्रेंस की कोचिंग करने के लिए दिल्ली आ गए एंड देन एमबीए एंट्रेंस की कोचिंग चल रही है एंड देन अटेम्प्ट थोड़ा नजदीक आया, उन्होंने कहा यार चलो दे तो देता हूँ, इतने समय से नहीं दे रहे थे, अ, इतने समय से दे रहे थे, नहीं हो रहा था, एमबीए एंट्रेंस की क्लासेस भी चालू कर दी है and then the person wrote the attempt, bang on, clear the attempt. दो चीजों से हमें समझ में आ रहा है, कभी-कभी हम खुद को ही बहुत एक्सट्रीम प्रेशर में डाल देते हैं और वही एक कारण हो जाता है कि उस प्रेशर में हम परफॉर्म नहीं कर पाते। तो सबसे पहली चीज करो, अभी भी एग्जामिनेशन में एक महीने से ज्यादा का समय है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज करो कि अपने दिमाग से जो भी बैगेज है इस बैगेज को सेट असाइड करो, फ्री हो और जी जान से पढ़ाई करो। One month is more than sufficient to change the entire game, to change the entire game. तो इन दो चीजों का ध्यान रखो, बैगेज पूरा हटा दो और एकदम जी जान से पढ़ाई करो। आई डोंट थिंक आपको कोई भी व्यक्ति क्लियर होने से रोक सकता है अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं तो। पूरा बैगेज हटाओ और हंड्रेड परसेंट अपना जी जान से देकर आओ।
दूसरी चीज, ये हो गई एक चीज, बैगेज हटाओ। दूसरी चीज, अगर आप अपने पूरे प्लान में रिजल्ट को रखते हैं तो फिर थोड़ा सा प्रेशर बनता है। आप अपना टारगेट यही रखिए कि मेरे दिसंबर एंड में एग्जामिनेशन है, मुझे बस बहुत अच्छे से वो एग्जामिनेशन लिख के निकलना है। अब रिजल्ट क्या आता है जो आएगा देखा जाएगा, रिजल्ट जो होगा वो देखा जाएगा। मुझे बेस्ट तरीके से आंसर लिखने हैं, आंसर इतने अच्छे लिखने हैं चेकर को मजा आ जाए। सिर्फ एक विजन, क्या आंसर अच्छे लिखने हैं। इमेजिन करो जितने लोग एग्जाम दे रहे हैं सब क्लियर होने वाले हैं। इमेजिन कर लो कि आप एग्जाम दे रहे हो, आप 100% क्लियर होने ही वाले हो, but you want answers to be of top notch quality. इस माइंडसेट से पढ़ो, ऑटोमेटिकली आप देखोगे कि थोड़ा सा बर्डन 1% तो वीडियो सुनते सुनते ही कम हो गया होगा, थोड़ा सा बर्डन कम हो जाएगा यार, and you will be able to perform better in the examination. अगर आप दिसंबर एंड के बारे में सोचेंगे तो बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस हो सकता है। आप अननेसेसरी फरवरी के बारे में सोचते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ फेब को रिजल्ट आएगा फिर क्या होगा, वो प्रेशर क्रिएट करता है। रिजल्ट के बारे में सोचो ही मत, मस्ती से एग्जामिनेशन दो and you are going to sail through with flying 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 colours. तो have patience, have faith and you going to kill it. ठीक है गुंडे, चलो एकदम तूफान तरीके से बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे हर एक सब्जेक्ट के बारे में। सबसे पहला आपका और मेरा फेवरेट सिक्योरिटीज लॉ, उसके बाद में सीएस प्रोफेशनल का वो सब्जेक्ट जिसमें सबसे ज्यादा चीजें आप मुझसे पूछना चाहते हैं, एमसीएस। उसके बाद में आपका और मेरा again favourite subject funding and listing, securities law का बड़ा भाई। और उसके बाद में लास्ट में आता है हमारा आईबीसी। और घबराओ मत, रेड में एक और सब्जेक्ट लिख देता हूं मैं, सीआरआई। चलो अच्छे से बात करेंगे सारे सब्जेक्ट्स को लेके। सबसे पहले securities law. Securities law old syllabus के बच्चे यारों, आपके लिए गोल्डन अटेम्प्ट है। इतना कंटेंट सिक्योरिटीज लॉ के लिए मेरा कभी यूट्यूब पे नहीं था जितना दिसंबर 2023 के लिए है। You have already got revisions of all the chapters, सारे चैप्टर्स की एक एक चैप्टर आईसीडीआर से लेके एलओडीआर से लेके इनसाइडर ट्रेडिंग से लेके टेक ओवर कोड से लेके डीलिस्टिंग से लेके बायबैक, हर चैप्टर का रिवीजन आपके लिए अपलोडेड है। स्कैनर सीरीज, हर चैप्टर के पास्ट ईयर क्वेश्चंस की स्कैनर सीरीज आपके लिए अपलोडेड है। उसके बाद में न्यूमेरिकल्स इन डेप्थ भी अपलोडेड है और साथ ही साथ आपके मैराथन भी अपलोडेड है न्यूमेरिकल्स का। You have got everything, important judgments YouTube पे, you have got everything that you need to clear the examination in this attempt. इस बार ओल्ड सिलेबस के बच्चों के लिए पास तो कोई कारण नहीं है कि सर हमें ये परेशानी आ रही है। You have got every every and everything. मेरे जीवन में इतने सालों में इतना कंटेंट एक सब्जेक्ट का कभी यूट्यूब पे नहीं था जितना सिक्योरिटीज लॉ के लिए अभी है। तो यारों उसको बहुत आउटस्टैंडिंग तरीके से एंजॉय करो। बहुत सारे बच्चों का एक सवाल आ रहा था कि सर what about बायबैक रेगुलेशन, बायबैक रेगुलेशन में अमेंडमेंट्स हैं, ऐसा हमने सुना। जी हाँ, बिल्कुल अमेंडमेंट्स हैं। मैंने मेरे एक वीडियो में पहले बोला था कि बायबैक में अमेंडमेंट्स हैं और आपको एकदम रिलैक्स रहना है। बायबैक को लेके मैं आपके लिए एक फ्रेश रिवीजन लेकर आऊंगा, ठीक है सर। ये फ्रेश रिवीजन आप कब लेकर आएंगे, मैं आपको डेट दे देता हूं, एट्थ नवंबर। एट्थ नवंबर को बायबैक का एक आउटस्टैंडिंग रिवीजन आपके लिए आ जाएगा, and you will be super sorted. इसके अलावा आपके एक और डाउट हो सकते हैं, सर हमें दिसंबर के लिए कुछ अमेंडमेंट्स हैं नए। जी हाँ बिल्कुल हैं। वो अमेंडमेंट्स के लिए वीडियो आएगा क्या? 200% आएगा, एक आउटस्टैंडिंग वीडियो आएगा अमेंडमेंट के लिए। और इस बार आपके लिए एक और चीज भी आएगी, दैट इज पेपर स्ट्रेटजी। बहुत सारे बच्चे पूछते थे कि सर उन तीन घंटों में हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, तो इस बार I have decided सारे सब्जेक्ट्स के लिए आप बच्चों के लिए एक पेपर स्ट्रेटजी दूंगा कि वो तीन घंटे एग्जामिनेशन के कैसे हैंडल करने हैं आपको, ठीक है यार। तो ये सब कुछ आपके लिए आने वाला है, तो स्टे रिलैक्स, तूफान तरीके से पढ़ो। सर अमेंडमेंट्स कब आने वाले हैं आप बता दोगे क्या? यार अमेंडमेंट्स का मेरा भी टेंटेटिव प्लानिंग है आप बच्चों के लिए फोर्टीन्थ नवंबर। बायबैक रेगुलेशन तो मैं कल परसों में ही मोस्टली रिकॉर्ड करके आपके लिए अपलोड कर दूंगा। अमेंडमेंट्स के लिए I might take it in recorded fashion और I might take it live on YouTube. Recorded मतलब मैं यहाँ पे बच्चों के साथ रिकॉर्ड कर लूंगा और बाद में अपलोड कर देता हूं आप लोगों के लिए यूट्यूब पे, या फिर मैं लाइव भी ले सकता हूं। तो आप लोग कमेंट्स करेंगे, कमेंट करेंगे इस वीडियो के नीचे कि आप क्या चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं लाइव लिया जाए तो just comment securities law amendments live thumbs up, तो I will consider live. और अगर आपको लगता है रिकॉर्डेड तो मैं तो समझ ही लूंगा रिकॉर्डेड लेना ही है, तो मजे में रहो। लाइव और रिकॉर्डेड दोनों का अपना अपना फायदा है। देखो रिकॉर्डेड में एक बेनिफिट क्या है, आप मस्ती से अपने हिसाब से जब चाहो उसको आगे पीछे करके देख सकते हैं। लाइव का अपना फायदा यह है कि जील मस्ती बनी रहती है। तो जिन लोगों को लगता है कि सर एक अटेम्प्ट है, एक आखिरी बार बहुत अच्छे से रूबरू मिलना भी हो जाएगा यार, तो लेट्स अटेंड इट लाइव, तो we can do it live also, तो will consider it that way, ठीक है। और दिवाली के बीच में आ रहा है तो हो सकता है आप लोगों के लाइव अटेंड करना संभव नहीं होगा, तो मैं यहाँ पर क्लासरूम में आपके लिए रिकॉर्ड करके और अपलोड करवा दूंगा, एकदम निश्चिंत रहो अमेंडमेंट्स को लेकर। पेपर स्ट्रेटजी कब आएगा उसका अभी डिसाइडेड नहीं है, बट हाँ आपके पेपर के पहले बहुत मस्ती से पेपर स्ट्रेटजी भी आ जाएगा। इसके अलावा जो न्यू सिलेबस के बच्चे हैं उनके लिए, उनके लिए इस बार एक जैसे कि मिनी मैराथन्स करके हम रिविजन्स लेकर आएंगे और उसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स कवर होंगे। दैट will be announced तकरीबन नवंबर एंड के आसपास आने वाला है, ठीक है। ओल्ड सिलेबस के बच्चों, I tell you, उसके लिए आप रुकिएगा मत कि हम भी अटेंड कर लेते हैं। जो आपका ऑलरेडी अपलोडेड कंटेंट है that is exclusively for old syllabus, hundred percent वही अटेम्प्ट करो, अटेंड करो, वो ज्यादा अप्रोप्रिएट है आपके लिए, ठीक है गुंडे। तो ये हो गया सिक्योरिटीज लॉ का। सिक्योरिटीज लॉ को लेके आपको जो भी कंफ्यूजन है, जो भी चीजें हैं, वो सब end to end I hope clear हो गई होगी कि सर बायबैक रेगुलेशन क्या है, बिल्कुल नया आ जाएगा, अमेंडमेंट्स हो जाएंगे, पेपर स्ट्रेटजी आ जाएगा, ये super sorted. And I think जो बच्चे पढ़े हुए हैं, हमने लेक्चर के एंड में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है कि हमें सेल्फ स्टडी भी कैसे करनी है, तो you guys are super sorted. बस हिम्मत से पढ़ाई करते रहो तूफान तरीके से। चलो इसके बाद में आती है बात एमसीएस की, कि एमसीएस को लेके सर, सर क्या रहा है। सबसे पहले आ रहा है आपके लिए एक तूफान वर्कशॉप। एमसीएस के अंदर बच्चों के एक सवाल रहते हैं कि सर पेपर कैसे अटेंड करें, जैसे कि एक लास्ट अटेम्प्ट का पेपर था, थोड़ा out of the box paper आ गया, उसको कैसे अटेम्प्ट करना है। तो this time I am taking a workshop on MCS. ये वर्कशॉप रहेगी nine, tenth and eleventh of November, nine, tenth and eleventh of November. इस दिन मॉर्निंग का time I announce, but morning के फर्स्ट हाफ के अंदर रहेंगे, हम मिलेंगे रोज थोड़े थोड़े समय के लिए, एंड उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि पेपर कैसे आया था, पास पेपर को भी डिस्कस करेंगे, इसको कैसे अटेंड करना चाहिए था, and everything will be discuss. First 40 marks का क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है, एमसीएस के अंदर एग्जाम्पशन के लिए क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना है, everything be will be discuss in these 3 days. Morning में एक डेढ़ दो घंटे आपसे मिलता रहूंगा मैं तीनों दिन तक, और उसमें हम एमसीएस का पूरा जो भी आपके दिलो दिमाग में खौफ है वो खत्म कर देंगे एंड से एंड। कुछ बच्चों का सवाल था कि सर केस लॉज हमें पढ़ने हैं क्या एमसीएस के? 100% पढ़ने हैं। इतने महीनों तक आपको केस लॉस मैंने पढ़ाया, वो पढ़ने तो है ही ना गधों। केस लॉस छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना है। एक एग्जामिनेशन में केस लॉस नहीं आए डज not mean कि कमिंग एग्जामिनेशन में केस लॉस नहीं आएंगे। तो आपको 100% केस लॉस पढ़ के जाने हैं, यहां तक कि जो नए केस लॉस है वो भी मेरी तरफ से आएंगे। एडिशनल केस लॉस इंस्टीट्यूट ने दिसंबर टर्म के लिए एक सप्लीमेंट दिया है, उसमें इंस्टीट्यूट ने क्या कर दिया, पिछले 2 साल के सारे केसेस को ऐड कर दिया। तो आप निश्चिंत रहिए, मैं उसमें से फिगर आउट कर रहा हूं कि आपको कौन से केसेस पढ़ाने की जरूरत है, और वो भी मेरी तरफ से एडिशनल केस लॉस भी आएगा, और साथ में पेपर स्ट्रेटजी वो भी आएगा। तो एकदम निश्चिंत रहो। And this is all the coming soon videos for MCS, ठीक है। एंड रही बात सर सारे केस लॉस वगैरह की, तो वो सब चीजें आपके लिए ऑलरेडी अपलोडेड है। मैंने रिविजन मैराथन सब आपके लिए ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक पीडीएफ फाइल है। उस पीडीएफ फाइल में you will get all the videos, आपको सारे के सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, ताकि आप किसी भी वीडियो पे जाना चाहें आप कंफर्टेबली जा सकते हैं। और अगर कहीं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं अवेलेबल है तो वेबसाइट पे अवेलेबल होगी, Shubhamm Sukhlecha डॉट कॉम पे आप जाएंगे इंपॉर्टेंट ड्राइव लिंक के अंदर, तो वहां पर आपको मिल जाएगा। तो यहां पे आपके लिए सब चीजें ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, तो स्टे रिलैक्स, मस्ती से अटेंड करो। फिर आता है हमारा फंडिंग एंड लिस्टिंग। तो फंडिंग एंड लिस्टिंग के अंदर आ रहा हूं क्या क्या अपकमिंग वीडियोस हैं। अपकमिंग वीडियोस आने वाले हैं अमेंडमेंट्स को लेके, अमेंडमेंट को लेके कब आने वाला है सर जी? फिफ्टींथ। फिफ्टींथ को मेरा प्लान है अमेंडमेंट को लेकर आने का। सिंस ये दिवाली के आसपास आ रहा है तो वापस हो सकता है कि मैं यहाँ पे रिकॉर्डेड लेके अपलोड कर दूँ। अगर आप बच्चे चाहते हैं कि नहीं सर हमारे लिए अटेंड करना पॉसिबल है, लाइव ले लिया जाए, तो इस वीडियो के नीचे बस कमेंट कर देना फंडिंग अमेंडमेंट्स लाइव, तो I get a fair idea कि उसके हिसाब से प्लान लाइव लेना है या रिकॉर्डेड, एकदम मस्ती से। बट फिफ्टींथ को आपको अमेंडमेंट्स मैं दे दूँगा मस्ती में एकदम। उसके बाद में और क्या आने वाला है सर, फंडिंग के अंदर आपके लिए न्यूमेरिकल्स का सेशन मैंने ऑलरेडी आपके लिए अपलोड कर दिया है। साथ में मैं जो रीसेंट अटेम्प्ट के न्यूमेरिकल्स हैं वो भी डिस्कस करूँगा, रीसेंट पेपर न्यूमेरिकल्स, तो वो भी हम लोग क्लास में डिस्कस करेंगे। एंड ऑब्वियसली अगेन इसका भी आएगा paper strategy. To every professional student pay double efforts on funding. Module 3 के अंदर फंडिंग वो नाव है जिस पे आप जितनी मेहनत करेंगे वो उतनी आपको आगे लेके जाएगी। When it comes to MCS and IB, आप मेहनत कितनी भी कर लें, आपको उन 3 आवर्स के अंदर बहुत सजग रहना है, presence of mind top notch होना चाहिए, and then you score outstanding marks for MCS and IBC. Presence of mind उन 3 घंटों में एक्टिव रहना बहुत जरूरी है, राइट? लेकिन फंडिंग में आप अभी कितनी मेहनत कर रहे हैं वो वहाँ पर रिफ्लेक्ट होने वाली है। तो फंडिंग के लिए डबल एफर्ट्स दो। एमसीएस और आईबीसी में अभी एफर्ट्स तो देने ही हैं, लेकिन उसमें एग्जाम के 3 घंटे बहुत अहम होते हैं कि आपको उस टाइम पे ओपन बुक का पेपर आएगा, आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड से सॉल्व करना है। लेकिन when it comes to funding, अगर आपने अभी बहुत अच्छे से मेहनत की है तो एग्जाम के 3 घंटे आप बहुत आराम से हैंडल कर सकते हैं। ओके, तो खूब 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 मेहनत करो इसमें भी। एंड अगेन फंडिंग लिस्टिंग के लिए all the content has been uploaded, जो जो एडिशनल रिक्वायर्ड है वो सब मेरी तरफ से आएगा। इसके बाद में आता है यार आईबीसी, अगेन अमेंडमेंट्स आएँगे ही आएँगे आपके लिए। Case laws, marathon, CIRP overview, ये सब अपलोडेड है, ये आपको पीडीएफ फाइल के अंदर मिल जाएगा। अमेंडमेंट्स जो भी आपके नए अमेंडमेंट्स हैं वो सब आने वाले हैं। स्पेसिफिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है पेपर स्ट्रेटजी फॉर आईबीसी। बाकी सब पेपर्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आईबीसी के लिए पेपर स्ट्रेटजी बहुत ज्यादा जरूरी है, because paper complete अगर हो जाता है तो हमारी लाइफ ऑलरेडी 50% आसान हो जाती है। This is another thing which is upcoming. इसके बाद में लास्टली आता है सीआरआई, जिस चीज के लिए मुझे सबसे ज्यादा मैसेजेस आए, स्टे रिलैक्स, चूँकि securities law, MCS, funding and IBC का बहुत सारा कंटेंट ऑलरेडी अपलोडेड है आपके लिए, तो आपके पास कंटेंट है, सीआरआई का उतना कंटेंट अपलोडेड नहीं है। सो स्टे रिलैक्स, अभी से लेकर नवंबर एंड तक, प्रोबेबली टेंथ ऑफ दिसंबर तक भी, I will continuously upload revisions of entire CR and valuation. तो आपकी जो रिक्वेस्ट थी वो यही थी कि सर सीआर और वैल्यूएशन हो जाए जितना हो सके, तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं पूरा सीआर और पूरे वैल्यूएशन का एक प्रॉपर डिटेल रिवीजन आपके लिए अपलोड करता रहूँ। यू मस्ट हैव सीन कि कुछ चैप्टर्स के रिवीजन ऑलरेडी आ चुके हैं, अगेन उस डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएँगे जो ऑलरेडी अपलोडेड रिवीजन है, और जो भी और रिविजन्स भी आने वाले हैं वो बहुत जल्द आपके लिए आएँगे। एंड आई विल ट्राई कि दिसंबर के पहले आपके लिए किसी भी तरह सारे चैप्टर्स का रिविजन अपलोड करवा दूँ। आई सिंसियरली होप कि अगर ये सब चीजें हो जाती है तो लाइफ आपके लिए कंपैरेटिवली काफी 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 आसान हो जाएगी, राइट? देखो यार, at the end of the day जो मेरी तरफ से हो सकता है वो हो सकता है एक बहुत तेजी से धक्का, वो मैं हंड्रेड परसेंट दे दूँगा। अब आप अपना जी जान से भिड़ो और खूब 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 मेहनत करो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। इसके अलावा भी अगर कोई मुझे लगता है कि ये अमेंडमेंट आना चाहिए, रिविजन आना चाहिए, मोस्टली तो चीज़ें अपलोडेड है, कोई भी चीज़ लगती है तो वो भी I try and bring it up for you guys. अभी के लिए ये सब थे जो मेरे अनाउंसमेंट्स में थे। I hope, I hope you guys will certainly benefit a lot from these. खूब खूब पढ़ो, खूब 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 आगे बढ़ो। Make me proud, make your parents proud, make everyone around proud. Bye bye.